हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। उम्मीद है आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे और आपका एग्ज़ाम जिनका हो चुका है उनका बहुत ही अच्छा गया होगा, बाकी जिनका होने वाला है उनका भी अच्छा जाएगा। तो आप लोग अपनी तैयारी को लगातार जारी रखिए, क्योंकि अगर आपने ढील की तो बिल्कुल एग्ज़ाम आसान नहीं हो रहा है, क्योंकि शिफ्टें धीरे धीरे हार्ड होती चली जा रही हैं। तो आपकी तैयारी के लिए ही लगातार हम आपकी प्रैक्टिस क्लासों को करवा रहे हैं निरंतर रूप से, तो आप लोग चैनल पर बने रहिए। और एक बार जितने लोग जुड़ चुके हैं इस समय सेशन को शेयर कर दीजिए, क्योंकि आज हम करने वाले हैं EVS और हिंदी के वो क्वेश्चंस जो लगातार आपके एग्जाम में बनते चले आ रहे हैं। तो एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए, फिर शुरू करते हैं अपनी आज की क्लास। तो पहला क्वेश्चन है EVS से संबंधित है। पहला है, बच्चों के बौद्धिक विकास के चार अलग अलग चरणों की पहचान निम्न द्वारा की जाती है। ऑप्शन है एरिक्सन, दूसरा है स्किनर, तीसरा है पियाजे और चौथा है कोहलबर्ग। तो बताइए कि बच्चों के बौद्धिक विकास के चार अलग अलग चरणों की पहचान निम्न में से किसके द्वारा की जाती है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। क्या हो जाएगा? पियाजे के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है पियाजे। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। उम्मीद है अब तक आप लोगों ने सेशन को शेयर कर दिया होगा और जितने लोग चैनल पर नए जुड़े हैं सभी लोग चैनल को Subscribe कर लीजिए CTET या फिर अन्य टीचर की तैयारी के लिए। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, भाषा विकास के संदर्भ में निम्नलिखित में से किस क्षेत्र को पियाजे द्वारा कम करके आंका गया था? आपको बताना है कि भाषा विकास के संदर्भ में निम्नलिखित में से किस क्षेत्र को पियाजे द्वारा कम करके आंका गया था। ऑप्शन है आनुवांशिकता, दूसरा है सामाजिक संपर्क, तीसरा है अहम केंद्रित भाषा और चौथा ऑप्शन है बच्चे द्वारा सक्रिय रचना। तो आपको यह बताना है कि पियाजे द्वारा सबसे कम करके किसको आंका गया था। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अहम केंद्रित भाषा। पियाजे के द्वारा इसको कम करके आंका गया था। क्या? अहम केंद्रित भाषा को। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर थ्री है, निम्नलिखित में से कौन सा चरण तब शामिल होता है जब शिशु अपनी आँखों, कानों और हाथों से सोचते हैं? यह क्वेश्चन बन चुका आपके एग्जाम में है कि निम्नलिखित में से कौन सा चरण तब शामिल होता है जब शिशु अपनी आँखों, कानों और हाथों से सोचते हैं। ऑप्शन है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, दूसरा है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, तीसरा है इंद्रिय गामक अवस्था और चौथा ऑप्शन है औपचारिक संचालन चरण। तो बताइए इनमें से कौन सा ऑप्शन हो जाएगा सही। क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर करते हुए सभी लोग सेशन को शेयर कर दीजिए और अधिक से अधिक लोगों को क्लास में जोड़ लीजिए, क्योंकि यह क्लास आपको नंबर दिलाने वाली क्लास हो सकती है। इसमें हम करने वाले हैं EVS के दस क्वेश्चंस और हिंदी के बीस क्वेश्चंस, जो कि लगातार आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं हिंदी और EVS के क्वेश्चंस। तो वही क्वेश्चन है आज की क्लास में। इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। क्या हो जाएगा? इंद्रिय गामक अवस्था। क्या हो जाएगा?
इंद्रिय गामक अवस्था। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चार, आप एक शिक्षक के रूप में रेगिंग और धमकाने के सख्त विरोधी हैं। इस संदर्भ में विद्यालय में पोस्टर लगवाते हैं तथा समिति बनवाते हैं। आपसे जुड़ने वाले किशोर जो इस विचार के दृढ़ विश्वासी हैं, निम्नलिखित में से किस स्तर पर होंगे? ऑप्शन है पारंपरिक स्तर, दूसरा है पूर्व पारंपरिक स्तर, तीसरा है पारंपरिक स्तर पर और चौथा ऑप्शन है सामाजिक व्यवस्था बनाए रखने का स्तर। तो आपको आंसर करना है, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। क्या हो जाएगा? पारंपरिक स्तर पर। क्या होगा? पारंपरिक स्तर पर। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर पाँच है, मौजूदा योजनाओं में नई जानकारी रखने के रूप में जाना जाता है। मौजूदा योजनाओं में नई जानकारी को रखने के किस रूप में जाना जाता है? ऑप्शन है समायोजन, दूसरा है साम्य धारण, तीसरा है आत्मसातकरण और चौथा ऑप्शन है संगठन। तो आपको बताना है कि मौजूदा योजनाओं में नई जानकारी नई जानकारी रखने के रूप में जाना जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। क्या हो जाएगा? आत्मसातकरण करना, बिल्कुल सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी। तो साथियों, अगर अभी तक आप लोगों ने सेशन को शेयर नहीं किया है तो एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए और सभी साथियों को जोड़ दीजिए क्लास में और जोड़ते चलिए लोगों को। फिर चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स। क्वेश्चन है, पियागेट के सिद्धांत के अनुसार बच्चे इसके द्वारा सीखते हैं। आपको बताना है कि पियागेट के सिद्धांत के अनुसार बच्चे इसके द्वारा सीखते हैं। आंसर क्या हो जाएगा? पहला ऑप्शन दिया है ध्यान देकर जानकारी को याद रखना, दूसरा है समाज के अधिक सक्षम सदस्यों द्वारा प्रदान की गई मचान, तीसरा ऑप्शन है अनुकूलन की प्रक्रियाएं, उनके व्यवहार को बदलना और चौथा ऑप्शन है उपयुक्त पुरस्कार दिए जाने पर अपने व्यवहार में परिवर्तन करना। तो बताइए पियागेट के सिद्धांत के अनुसार बच्चे इसके द्वारा सीखते हैं, इसमें कौन सा ऑप्शन हो जाएगा सही? क्वेश्चन नंबर सिक्स का सभी लोग आंसर कीजिए, कौन सा ऑप्शन है इसमें सही? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, अनुकूलन की प्रक्रियाएं, उनके व्यवहार को बदलना। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इसका। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन है, छिपी हुई वस्तुओं को पुनः प्राप्त करना इस बात का प्रमाण है कि शिशुओं ने निम्नलिखित संज्ञानात्मक कार्यों में से किसमें महारत हासिल कर ली है। ऑप्शन है सभिप्राय व्यवहार, दूसरा है वस्तु स्थायित्व, तीसरा ऑप्शन है समस्या समाधान और चौथा है प्रयोग करना। तो बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, वस्तु स्थायित्व। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर इसका क्या हो जाएगा?
वस्तु स्थायित्व। तो अगला क्वेश्चन है, पूर्व संचालन अवधि में आने वाली संज्ञानात्मक क्षमता है। इसका बताइए सभी लोग आंसर क्या होगा। पूर्व संचालन अवधि में आने वाली संज्ञानात्मक क्षमता है। ऑप्शन है का हाइपोथेटिको डिटेक्टिव सोच, दूसरा है अमूर्त सोच के लिए क्षमता, तीसरा है लक्ष्य निर्देशित व्यवहार की क्षमता, चौथा ऑप्शन है दूसरे के दृष्टिकोण को समझने की योग्यता। तो बताइए पूर्व संचालन अवधि में आने वाली संज्ञानात्मक क्षमता क्या हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर आठ का सभी लोग आंसर कीजिए, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, लक्ष्य निर्देशित व्यवहार की क्षमता। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर इसका हो जाएगा, लक्ष्य निर्देशित व्यवहार की क्षमता। इस प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में लगातार बनते हुए चले आ रहे हैं। तो आज की ये क्लास आपके वही क्वेश्चन को हम लेकर आए हैं करवाने के लिए। आज की इस क्लास में जो क्वेश्चन बनने की संभावना है या फिर बन चुके हैं, तो लगातार क्लास में बने रहिए और सेशन सभी साथियों के पास में शेयर करते हुए चलिए। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, प्राथमिक विद्यालयों के बच्चे लॉरेंस कोहलबर्ग द्वारा प्रस्तावित चरणों का पालन करते हैं। ऑप्शन है आज्ञाकारिता और सजा अभिविन्यास, दूसरा है व्यक्तिवाद और विनिमय, तीसरा ऑप्शन है अच्छा पारस्परिक संबंध, चौथा ऑप्शन है सामाजिक अनुबंध और व्यक्तिगत अधिकार। तो बता प्राथमिक विद्यालयों के बच्चे लॉरेंस कोहलबर्ग द्वारा प्रस्तावित चरणों का पालन किस प्रकार से करते हैं। ऑप्शन यहाँ देख के आपको देना है, यहाँ पे देखिए। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर। क्या हो जाएगा, बी और ए दोनों इसमें सही हैं, यानी आज्ञाकारिता और सजा अभिविन्यास, दूसरा है व्यक्तिवाद और विनिमय। तो इसके ए और बी दोनों ऑप्शन सही हो जाएंगे। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर फोर, ए और बी दोनों ऑप्शन नंबर फोर इसका सही आंसर हो जाएगा। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर दस है, वाइगोत्स्की के सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत के अनुसार ऑप्शन नंबर ए है संस्कृति और भाषा विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। दूसरा है बच्चा विभिन्न क्षेत्र में सोचता है और संपूर्ण दृष्टिकोण नहीं लेता है। तीसरा है यदि बच्चे कम उम्र में सार सामग्री प्रस्तुत करते हैं तो बच्चे अमूर्त शब्दों में सोचते हैं। और चौथा ऑप्शन है स्वनिर्देशित भाषण पाठ का सबसे निचला चरण है। तो आपको बताना है इनमें से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। सभी लोग आंसर कीजिए क्वेश्चन नंबर दस का। वाइगोत्स्की के सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत के अनुसार तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। क्या हो जाएगा, संस्कृति संस्कृति और भाषा विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए। तो साथियों ये थे आज के हमारे EVS के दस क्वेश्चंस। इसके बाद हम बात करने वाले हैं हिंदी के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, जहां से लगातार आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनते चले आ रहे हैं। तो क्लास में लगातार बने रहिए और एक बार सेशन को अगर अभी तक आपने शेयर नहीं किया है तो शेयर कर दीजिए और वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। फिर चलते हैं आज के अपनी हिंदी के टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस देखते हैं, जो हम आपके लिए बीस क्वेश्चन छांट के लेके आए हैं। यहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनने की काफ़ी संभावना है।
तो पहला क्वेश्चन है जो वो हो जाएगा, क्वेश्चन है भाषा अर्जित करने के संदर्भ में कौन सा कथन उचित नहीं है। आपको बताना है कि भाषा अर्जित करने के संदर्भ में कौन सा कथन उचित नहीं है। ऑप्शन है यह एक प्रक्रिया है, दूसरा यह एक स्वाभाविक प्रक्रिया है, तीसरा है बच्चे भाषा के नियमों को आत्मसात करते हैं और चौथा ऑप्शन है बच्चों को नियम बनाना सिखाया जाता है। तो बताइए भाषा अर्जित करने के संदर्भ में कौन सा कथन उचित नहीं है। तो बताइए कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा इसका। सभी लोग आंसर करेंगे क्वेश्चन नंबर वन का, कौन सा ऑप्शन हो जाएगा इसमें सही। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, बच्चों को नियम बनाना सिखाया जाता है। बच्चों को नियम बनाना सिखाना सिखाया नहीं जाता है, बल्कि बच्चों को जो नियम पहले से बने हुए हैं उन नियमों को फॉलो करना सिखाया जाता है, ना कि बच्चों को नियम बनाना सिखाया जाता है। तो इसका यही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। आगे देखते हैं, क्वेश्चन है भाषा सीखने और भाषा अर्जित करने में अंतर का मुख्य आधार क्या है। ऑप्शन है भाषा की पाठ्यपुस्तकें, दूसरा है भाषा का उपलब्ध परिवेश, तीसरा ऑप्शन है भाषा की जटिल संरचनाएँ और चौथा ऑप्शन है भाषा का लिखित आकलन। तो आपको बताना है भाषा सीखने और भाषा अर्जित करने में अंतर का मुख्य आधार क्या है। सभी लोग सेशन को शेयर करते हुए चलिए और लोगों को जोड़ लीजिए क्लास में। तो इसका जो सही आंसर है सभी लोग कीजिए, क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर दो का सही आंसर। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, क्या हो जाएगा भाषा का उपलब्ध परिवेश, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है, भाषा का उपलब्ध परिवेश। अगला क्वेश्चन, प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा सिखाने के लिए सबसे अधिक जरूरी क्या है। पहला ऑप्शन है भाषा शिक्षण का भाषा ज्ञान, दूसरा है कक्षा में रंगीन पाठ्य पुस्तकें, तीसरा है कक्षा में प्रिंट समृद्ध परिवेश और चौथा ऑप्शन है कक्षा में लिखित आकलन। आपको बताना है प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा सिखाने के लिए सबसे अधिक जरूरी क्या है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कक्षा में प्रिंट समृद्ध परिवेश। बच्चे जिधर देखें, दीवारों पर देखें ए बी सी डी लिखी मिले, पीछे की तरफ देखें तो वहाँ पर पहाड़े लिखे मिले, चारों तरफ जो भी जहाँ भी उनकी नज़र जाए वहाँ पर दीवारों पर उनको कुछ ना कुछ लिखा हुआ मिले। तो इसी में वही चीज़ पूछी गई है कि प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा सिखाने के लिए सबसे अधिक जरूरी क्या होगा, तो वो हो जाएगा कक्षा में प्रिंट समृद्ध परिवेश, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है इसका। आगे देखते हैं, क्वेश्चन है बच्चे बोलचाल की भाषा का अनुभव लेकर विद्यालय आते हैं, इसका निहितार्थ यह है कि बच्चों को बोलचाल की भाषा ना सिखाई जाए, बच्चों की बोलचाल की भाषा को सुधारा जाए, या फिर बच्चों के भाषाई अनुभवों का उचित प्रयोग किया जाए। चौथा ऑप्शन है बच्चों की भाषाई अनुभवों को कक्षा के बाहर रखा जाए। तो बताइए इसमें कौन सा ऑप्शन हो जाएगा सही। बच्चे बोलचाल की भाषा का अनुभव लेकर विद्यालय आते हैं, इसका निहितार्थ क्या हो जाएगा। इसका सभी लोग आंसर कीजिए, क्या सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का।
तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बच्चों के भाषाई अनुभवों का उचित प्रयोग किया जाए। ऑप्शन नंबर सी सही है इसका, बच्चों के भाषाई अनुभवों का उचित प्रयोग किया जाए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, भाषा सीखने और सिखाने में आप किसे सबसे अधिक महत्वपूर्ण मानते हैं? बताना है आपको कि भाषा सीखने और सिखाने में आप सबसे अधिक महत्वपूर्ण किसको मानते हैं। ऑप्शन है संज्ञानात्मक, दूसरा है सामाजिक अंतःक्रिया, तीसरा है दृश्य श्रव्य सामग्री, चौथा ऑप्शन है बाल साहित्य। तो इसका आंसर कीजिए आप लोग, भाषा सीखने सिखाने में आप किसे सबसे अधिक महत्वपूर्ण मानते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, क्या हो जाएगा? सामाजिक अंतःक्रिया को भाषा सीखने सिखाने में सबसे महत्वपूर्ण माना जाता है। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, सामाजिक अंतःक्रिया। आगे देखते हैं, क्वेश्चन है, जिज्ञासा पहेली को करते समय पाँच वर्ष की नजमा स्वयं से कहती है, नीला टुकड़ा कहाँ है? नहीं, यह वाला नहीं, गाढ़े रंग वाला, जिससे यह जूता पूरा बन जाएगा। इस प्रकार की वार्ता को वाइगोत्स्की किस तरह से संबोधित करते हैं? आपको बताना है कि ये जो वार्ता आपस में कर रही है लड़की कि एक जिज्ञासा पहेली को वो हल कर रही है, तो आपस में वो स्वयं से ही बात कर रही है कि यह नीला टुकड़ा नहीं होगा बल्कि डार्क वाला होगा, जिससे हमारा यह जूता पूरा बन जाएगा। तो इस वार्ता वाइगोत्स्की किस तरह संबोधित करते हैं? ऑप्शन है व्यक्तिगत वार्ता, दूसरा है जोर से बोलना, तीसरा है पाड़ या फिर ढांचा, चौथा ऑप्शन है आत्मकेंद्रित वार्ता। तो आपको बताना है इस वार्ता को वाइगोत्स्की किस तरह संबोधित करते हैं। इसका सभी लोग आंसर कर कीजिए, क्या सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर छः का। सभी लोग आंसर कीजिए, देखते हैं आप लोग इसका क्या आंसर कर रहे हैं। इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर वन, क्या हो जाएगा? व्यक्तिगत वार्ता। ऑप्शन नंबर ए इसका सही है, व्यक्तिगत वार्ता। अगर यहाँ पर दिया होता इस प्रकार की वार्ता को प्याजे किस तरह से संबोधित करते हैं, अगर यहाँ पर वाइगोत्स्की ना दे करके प्याजे पूछा गया होता तो इसमें हो जाता आत्मकेंद्रित वार्ता। क्या होता? आत्मकेंद्रित वार्ता इसका सही आंसर हो जाता, लेकिन यहाँ पर वाइगोत्स्की पूछा गया इसलिए इसका सही आंसर होगा व्यक्तिगत वार्ता। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन है, भाषा अर्जन क्षमता किसके साथ संबंधित है? आपको बताना है भाषा अर्जन क्षमता किसके साथ संबंधित है। ऑप्शन है प्याजे के साथ, दूसरा है चामस्की के साथ, तीसरा है स्किनर के साथ और चौथा ऑप्शन है ब्रूनर के साथ। तो बताइए भाषा अर्जन क्षमता किसके साथ संबंधित है। इस क्वेश्चन का सभी लोग आंसर कीजिए, क्या सही आंसर हो जाएगा। इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, क्या हो जाएगा? भाषा अर्जन की क्षमता चामस्की के साथ संबंधित है। ऑप्शन नंबर टू इसका सही आंसर हो जाएगा चामस्की। क्या हो जाएगा? चामस्की। आगे देखते हैं, क्वेश्चन है वाइगोत्स्की ने भाषा विकास का, उसके बाद में है डॉट डॉट परिप्रेक्ष्य प्रस्तुत किया। आपको बताना है वाइगोत्स्की ने भाषा विकास का कौन सा परिप्रेक्ष्य प्रस्तुत किया है। पहला है व्यवहारवादी, दूसरा ऑप्शन है समाज सांस्कृतिक, तीसरा ऑप्शन है व्यवहार और सांस्कृतिक, चौथा ऑप्शन है संज्ञानवादी। तो बताइए इन चारों में से कौन सा ऑप्शन हो जाएगा। वाइगोत्स्की ने भाषा विकास का डॉट डॉट परिप्रेक्ष्य प्रस्तुत किया। सही आंसर क्या हो जाएगा इसमें आप लोगों को बताना है। सारे के सारे क्वेश्चन बहुत ही बेहतरीन है और आपका रिवीजन करने के लिए बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है सारे के सारे। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा समाज और सांस्कृतिक। क्या हो जाएगा? समाज सांस्कृतिक, ऑप्शन नंबर टू सही आंसर इसका। आगे देखते हैं, क्वेश्चन है भाषा सीखने सिखाने की प्रक्रिया में सबसे कम महत्वपूर्ण है। आपको बताना है कि भाषा सीखने सिखाने की प्रक्रिया में सबसे कम महत्वपूर्ण क्या हो जाएगा। पहला भाषा की पाठ्य पुस्तक, दूसरा है भाषा का आकलन, तीसरा है भाषा शिक्षण की पद्धति, चौथा ऑप्शन है भाषा का परिवेश। तो इसका आंसर कीजिए आप लोग, भाषा सीखने सिखाने की प्रक्रिया में सबसे कम महत्वपूर्ण क्या है इनमें से, तो इसका आंसर कीजिए आप लोग। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू, भाषा का आकलन करना। ऑप्शन नंबर टू सही आंसर है। भाषा सीखने सिखाने की प्रक्रिया में सबसे कम महत्वपूर्ण क्या है? भाषा का आकलन करना। ऑप्शन नंबर टू सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, भाषा शिक्षक के लिए जरूरी है कि वे भारतीय भाषाओं की डॉट डॉट को स्वीकार करें और समृद्ध साहित्य को डॉट डॉट की दृष्टि से देखें। इस प्रकार के क्वेश्चन अधिकतर लोगों के गलत हो जाते हैं एग्जाम में है, इनको बहुत ही आराम से करना है और सोच समझ कर आंसर देना है। तो इसका आंसर दीजिए आप लोग। भाषा शिक्षक के लिए ज़रूरी है कि वे भारत की डॉट डॉट को स्वीकार करें और समृद्ध साहित्य को डॉट डॉट की दृष्टि से देखें। ऑप्शन है जटिलताओं साहित्यिक, दूसरा है विषमताओं सराहना, तीसरा है विविधता और सराहना, चौथा है सराहना और विविधता। तो आपको बताना है इन चारों में से इनमें कौन सा ऑप्शन हो जाएगा सही। तो सभी लोग आंसर कीजिए इसका कौन सा सही आंसर हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, भाषाओं की विविधता पहले भरा जाएगा, उसके बाद में को स्वीकार करें और समृद्ध साहित्य को क्या करें, सराहना की दृष्टि से देखें। तो ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही आंसर हो जाएगा, विविधता और सराहना। आगे देखते हैं, क्वेश्चन है हिंदी भाषा शिक्षक का यह प्रयास होना चाहिए कि वे, आपको बताना है कौन सा ऑप्शन सही होगा। हिंदी भाषा शिक्षक का वह प्रयास होना चाहिए कि वे, ऑप्शन है बच्चों की भाषा संबंधित सहज रचना शक्ति को बढ़ने के अवसर दें। क्या है पहला ऑप्शन है बच्चों की भाषा संबंधित सहज रचना शक्ति को बढ़ने के अवसर दें। दूसरा है बच्चों की मातृभाषा के स्थान पर हिंदी भाषा को ही कक्षा में स्थान दें। तीसरा है बच्चों द्वारा मानक भाषा का ही प्रयोग करने के लिए अवसर दें। चौथा ऑप्शन है बच्चों को शिक्षाप्रद बाल साहित्य पढ़ने के भरपूर अवसर दें।
तो बताइए हिंदी भाषा शिक्षक का यह प्रयास होना चाहिए कि वे इसमें कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। सभी लोग आंसर कीजिए इस क्वेश्चन का। सारे के सारे क्वेश्चन जितने की आज हिंदी के क्वेश्चन हैं, सारे के सारे क्वेश्चन बहुत ही अच्छे क्वेश्चन हैं और आपके एग्जाम में क्वेश्चन आने की काफ़ी संभावना है इस इन सारे क्वेश्चनों की, और ये क्वेश्चन आ भी चुके हैं आपके एग्जाम में। तो बताइए इसमें कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बच्चों की भाषा संबंधित सहज रचना शक्ति को बढ़ने के अवसर दें। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर है इसमें। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन है, सार्थक पढ़ते समय कभी-कभी वाक्यों शब्दों की पुनरावृत्ति करता है या भाषाई व्यवहार दर्शाता है कि वह पढ़ने में अधिक समय लेता है, वह अटक अटक कर ही पढ़ सकता है, वह समझ के साथ पढ़ने की कोशिश करता है, या फिर उसे लंबे शब्दों को पढ़ने में कठिनाई हो रही है। तो इनमें कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा आपको बताना है। इन चारों में से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, आंसर कीजिए आप लोग इसका। सार्थक पढ़ते समय कभी-कभी वाक्यों शब्दों की पुनरावृत्ति करता है या भाषाई व्यवहार क्या दर्शाता है आपको बताना है। तो इसका आंसर कीजिए सभी लोग। इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा आपको बताना है। अगर अभी तक आप लोगों ने सेशन को शेयर नहीं किया है तो कर दीजिए और मित्रों को साथ में जोड़ लीजिए। और अगर अगर आप नए जुड़े हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए सभी लोग। और इसका आंसर बताइए क्या होगा सही आंसर। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, वह समझ के साथ पढ़ने की कोशिश करता है। ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही आंसर है, वह समझ के साथ पढ़ने की कोशिश करता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन है, भाषा का अति महत्वपूर्ण प्रकार क्या है आपको बताना है। भाषा का अति महत्वपूर्ण प्रकार क्या है? पहला है सुनना, दूसरा है अक्षर ज्ञान, तीसरा है संप्रेषण और चौथा है लेखन। तो बताइए भाषा का अति महत्वपूर्ण प्रकार क्या है। सभी लोग आंसर करेंगे इसका। इस क्वेश्चन का आंसर कीजिए आप लोग, क्या सही आंसर हो जाएगा। सभी लोग बताएंगे इसका क्या सही आंसर हो जाएगा। तो इसका जो सही आंसर है वह हो जाएगा संप्रेषण। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही है। क्या हो जाएगा? संप्रेषण। जिन्होंने संप्रेषण किया होगा उनका आंसर बिल्कुल सही हुआ होगा और उनकी तैयारी बहुत ही अच्छे लेवल की चल रही है, जिन्होंने इसका आंसर सही कर लिया है उन सब की। आगे चलते हैं। क्वेश्चन है, भाषा सीखने के संदर्भ में कौन सा कथन सही है आपको बताना है। भाषा सीखने के संदर्भ में इनमें से कौन सा कथन सही है? पहला है, बच्चों में भाषा अर्जित करने की जन्मजात क्षमता होती है। दूसरा है, बच्चों में भाषा अर्जित करने की जन्मजात क्षमता नहीं होती है। तीसरा है, बच्चे विद्यालय आकर ही भाषा सीखते हैं। चौथा ऑप्शन है, बच्चे संचार माध्यमों से ही भाषा सीखते हैं। तो इन चारों में से कौन सा ऑप्शन सही होगा? भाषा सीखने के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो सभी लोगों को पता भी होगा और आंसर भी जिनको पता है वो लोग कर रहे हैं। इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। क्या हो जाएगा? वन जो है बिल्कुल सही है। बच्चों में भाषा अर्जित करने की क्षमता जन्मजात होती है, यह बात जो है बिल्कुल सही है। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन है, बहुभाषिक कक्षा में बच्चों की भाषाएं। ऑप्शन है, संसाधन के रूप में कार्य कर सकती हैं, शिक्षक के लिए बेहद जटिल चुनौती हैं। तीसरा है, आकलन की प्रक्रिया को बाधित करती हैं। चौथा है, भाषा सीखने की प्रक्रिया को बाधित करती हैं। बहुभाषिक कक्षा में बच्चों की भाषाएं सभी लोग आंसर करेंगे इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, संसाधन के रूप में कार्य कर सकती हैं। ऑप्शन नंबर वन सही होगा, संसाधन के रूप में बहुभाषिक कक्षा में बच्चों की भाषाएँ कार्य कर सकती हैं। तो अगला क्वेश्चन है, डिस्ग्राफिया से प्रभावित बच्चों को मुख्य रूप से डॉट डॉट में कठिनाई होती है। इस प्रकार का क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएगा हर शिफ्ट में अधिकतर कि डिस्ग्राफिया से प्रभावित बच्चे को मुख्य रूप से किस चीज़ में कठिनाई होती है। ऑप्शन है सुनने में, दूसरा है बोलने में, तीसरा है पढ़ने में और चौथा है लिखने में। तो बताइए डिस्ग्राफिया से प्रभावित बच्चे को मुख्य रूप से डॉट डॉट में कठिनाई होती है। इसका जो सही आंसर है वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, लिखने में कठिनाई हो सकती है। किसमें? लिखने में। आगे चलते हैं, क्वेश्चन है, भाषा केवल अभिव्यक्ति का माध्यम ही नहीं बल्कि स्वयं से डॉट डॉट का माध्यम है। आपको बताना है यहाँ पे हमें क्या भरना है कि भाषा केवल अभिव्यक्ति का माध्यम ही नहीं है बल्कि स्वयं से डॉट डॉट का माध्यम है, लिखने, पढ़ने, बातचीत या फिर सुनने। तो बताइए सही आंसर क्या हो जाएगा इसमें। इस क्वेश्चन का सभी लोग सही आंसर करेंगे। भाषा केवल अभिव्यक्ति का माध्यम नहीं है बल्कि स्वयं से क्या हो जाएगा, स्वयं से बातचीत। ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही है, स्वयं से बातचीत का माध्यम है। ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भाषा सभी विषयों के डॉट डॉट में है, आपको बताना है पढ़ने, अध्यायों, केंद्र या फिर प्रारंभ। तो भाषा सभी विषयों के कहाँ पर है, पढ़ने में है, अध्यायों में है, केंद्र में है या फिर प्रारंभ में है। इस क्वेश्चन का सही आंसर हर व्यक्ति का होना चाहिए, हर साथी का होना चाहिए, क्योंकि यह क्वेश्चन आपको हम बहुत बार करवा चुके हैं और एग्जाम में भी इस, इस प्रकार के क्वेश्चन जरूर बनते हैं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, भाषा सभी विषयों के केंद्र में ही होती है। हमेशा याद रखना आप लोग, कहाँ होती है, केंद्र में होती है। तो ऑप्शन नंबर थ्री होगा, भाषा सभी विषयों के केंद्र में है। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन है, कोई भाषा किसी भी लिपि में लिखी जा सकती है, इस कथन पर आपकी राय क्या है। आपको बताना है कि कोई भी भाषा किसी भी लिपि में लिखी जा सकती है, इस कथन पर आपकी राय है कि यह बिल्कुल संभव नहीं है, यह बहुत हद तक संभव है, हर भाषा की अपनी लिपि होती है, या फिर भाषा और लिपि के बीच एक सीधा संबंध है। तो आपकी राय क्या है इसमें आपको यह बताना था। इस क्वेश्चन का सही आंसर देखते हैं आप लोग कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं। आंसर कीजिए सभी लोग। कोई भाषा किसी भी लिपि में लिखी जा सकती है, इस कथन पर आपकी राय क्या है। तो आप लोग अपनी अपनी राय दीजिए, देखते हैं आप लोग क्या बता रहे हैं, इसका सही आंसर क्या होगा। इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, यह बहुत हद तक संभव है। क्या है? बहुत हद तक संभव है। ऑप्शन नंबर टू सही आंसर हो जाएगा, यह बहुत हद तक संभव है। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन है, हिंदी के पाठों में अन्य भाषाओं के शब्दों के होने का अर्थ है।
तो आपको बताना है ऐसा इनमें से कौन सा ऑप्शन है कि हिंदी के पाठों के अन्य भाषाओं के शब्दों के होने का अर्थ क्या हो सकता है। ऑप्शन है पाठ का लेखक हिंदी नहीं जानता, तो ऐसा कैसे हो सकता है कि लेखक हिंदी नहीं जानता हो तो फिर लिख क्यों रहा है वो। दूसरा है पाठ समाज के बहुभाषी स्वरूप की सहज प्रस्तुति है। तीसरा है पाठ कठिन और अस्पष्ट है। चौथा ऑप्शन है विद्यार्थी को शुद्ध भाषा नहीं सिखाई जा रही। तो इनमें जो सबसे सही आंसर है वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, पाठ समाज के बहुभाषी स्वरूप की सहज प्रस्तुति है, इसीलिए उसमें हिंदी के पाठों में अन्य भाषाओं के शब्द आपको देखने को मिल सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही है। तो साथियों ये थी आज की हमारी हिंदी और EVS की क्लास। आप लोग बताना कमेंट बॉक्स में कि आज की हमारी क्लास आपको कैसी लगी। हमने कोशिश की है कि आपको इन्हीं क्वेश्चनों में से, आपके एग्जाम में इन्हीं क्वेश्चनों में से आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाएं। तो आप लोग ज़रूर बताइएगा कि आज की हमारी क्लास आपको कैसी लगी और आपके कितने क्वेश्चन सही निकले EVS और हिंदी में। तो अभी के लिए धन्यवाद, बाय बाय, टेक केयर, और जिनका कल एग्जाम है उनके लिए all the best, bye bye.